नमस्कार, मैं हूं मनमोहन सिंह राजपूत। किसका होगा जनादेश, मतलब किसका होगा जनादेश, ये मैं नहीं पूरा बिहार। बिहार क्यों पूछ रहा है? क्योंकि बिहार को आज जानना और बिहार को एक पहचान के लिए एक नया मुख्यमंत्री के तौर पर, एक नए बिहार के तौर पर लोग देखना और पसंद करना चाह रहे थे। जिस तरह से मैं रुझानों की बात करूं तो आपको पता है रुझान में एनडीए पूर्ण बहुमत की सरकार बना रही है। आज से ठीक दो दिन पहले, मतलब सात तारीख को तीसरा चरण, तीसरे चरण का मतदान खत्म हुआ था और तीसरे चरण के मतदान की अगर मैं बात करूं तो उस दिन एग्जिट पोल में महागठबंधन की सरकार बनती दिख रही थी। तो वहीं जब लोगों ने नंद किशोर यादव विपक्ष के नेता बैठे हुए थे, जिस तरह से बाद में वो सरकार में आए और सरकार में आने के बाद जब उनसे सवाल पूछा गया तो उन्होंने साफ शब्दों में कहा, हम इतराते नहीं हैं, हम इतराते नहीं हैं, हम काम करते हैं। मोदी ने कामों के, मोदी के लोगों ने कामों पर भरोसा करके हमें वोट दिया है और हम सरकार बनाएंगे। मतलब बार बार वो और सरकार, मैं भाजपा की बात बार बार इसलिए करता हूं और बार बार आपको बताता हूं, क्या एक मोदी ही है जो पूरे प्रदेश या पूरे हिंदुस्तान में घूम घूम कर वन मैन आर्मी की तरह वोट मांग रहे हैं? क्या भाजपा को अपने ऊपर भरोसा नहीं है? मैं ये बार बार इसलिए आपसे पूछना चाहता हूं। और बार पांच साल के बाद अगर मोदी जाते हैं तब कौन मोदी के आगे वोट मांगेगा? क्योंकि आज लोग मोदी को देखकर वोट दे रहे हैं, उनके कामों को देखकर लोग वोट दे रहे हैं। खैर, ये तो बात हो गई बिहार प्रदेश के, और मैं बिहार से अब मैं जुड़ने के लिए रुझान की तरफ आऊंगा, लेकिन एग्जिट पोल की बात बताऊंगा। जिस तरह से तेजस्वी ने मान लिया था अपने आप को कि तेजस्वी की सरकार बन रही है, महागठबंधन की सरकार बन रही है, और उन्होंने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने का वादा भी कर दिया था। आपको पता है, जब दो दिन पहले उन्होंने अपने पत्रकार साथी को भी उन्होंने साफ शब्दों में अपने शब्दों में कहा और लोगों को संदेश दिया कि आपा ना खोएं, आप सब अगर सरकार उलट बने या हमारी सरकार बनती है, आपा ना खोएं, आप सब साथ रहें और साथ मिलकर के हम सरकार बनाएंगे, लेकिन किसी भी तरह का हो हल्ला और कहीं भी पटाखे ना फोड़े, ये उन्होंने कहा था। आज हमारे साथ दो गेस्ट मौजूद हैं, मैं उन गेस्ट की तरफ आपको लेके चलूंगा। एक हमारे साथ है कांग्रेस के देबू चटर्जी, जो कि विधानसभा प्रभारी भी है ईचागढ़ के और उन और सांसद प्रतिनिधि भी हैं। और दूसरे हमारे साथ गेस्ट हैं शैलेंद्र सिंह, जो सिमडेगा के प्रभारी है विधानसभा के, पूर्व प्रदेश मंत्री भी रहे हैं और BJP के दिग्गज नेता कहे जाते हैं। तो मैं इन दोनों से आज आपको मिलवा रहा हूं इसलिए क्योंकि मैं इन दोनों से जानना चाहता हूं कि क्या सरकार BJP की बनेगी या महागठबंधन की बनेगी। हालांकि रुझानों ने तो महागठबंधन को अपना पूर्ण बहुमत दे दिया है और महागठबंधन की सरकार छोड़ करके एनडीए अपनी सरकार बना रही है। लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन मैं करूंगा, हमारे साथ महागठबंधन के कांग्रेस बैठे हुए हैं, कांग्रेस के प्रत्याशी मान लीजिए जिस तरह से है, जितने हर जगह कांग्रेस, पिछली बार से कांग्रेस को 20 माइनस, मतलब कि अगर 22 सीटों पर कांग्रेस आती दिख रही है और करीब करीब 19 सीटों 18 सीटों पर उनको नुकसान होता दिख रहा है, तो आखिर ऐसा क्या है या बिहार सरकार ने फिर से महागठबंधन को नकार दिया? मैं ये बार पहला क्वेश्चन जो है मैं कांग्रेस के देबू चटर्जी से करना चाहूंगा। देबू जी, आखिर ऐसा कहाँ चूक हो गई फिर इस बार माइनस आप चले गए अठारह पे चालीस से?
ऐसा नहीं है कि जैसे कि जो रुझान आ रही है उसमें कहीं ना कहीं दिख रहा है कि बहुत कम मार्जिन से आगे पीछे चल रहा है। सुबह से ही जैसे मैं भी टीवी पर देख रहा हूँ और उसमें रुझान में कमी बेसी आ रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है, तो निश्चित रूप से आगे जिस तरह का रिजल्ट आएगा तो महागठबंधन को कहीं ना कहीं आगे सुबह जिस तरह का रिजल्ट था उस तरह का रिजल्ट आने का निश्चित रूप से आ सकता है। लेकिन रहा बात की कमी बेसी का जहाँ पर बात है, बहुत कम मार्जिन में आप देखिएगा 500, 1000, 2000 का मार्जिन में आगे पीछे हो रहा है। अभी तो शुरुआत है, अभी लगता है कि हमको सात राउंड, छः राउंड, सात राउंड का ही ये अभी काउंटिंग हो पाया है। निश्चित रूप से आगे भी हम लोग ये करेंगे। अभी भी हम लोग ये चाहते हैं कि जो, जो परिस्थितियां हैं, जो आगे पीछे हो रहा है, तो बहुत कम ये नहीं, अच्छा सुबह का जो रिजल्ट था आज शाम तक आपको रिजल्ट मिल जाएगा कि नहीं, जो सुबह महागठबंधन का जो सरकार बन रही थी और जिस तरह का रुझान दिख रहा था, निश्चित रूप से आगे भी इस तरह का आगे चल के दिखेगा।
आप कितना विश्वास रख रहे हैं कि शाम तक ये जो रुझान है आपके पक्ष में जाएगा?
निश्चित रूप से हमने ये चीज़ देखा कि अभी देखिए जैसे कि नब्बे निन्यानवे का ये में टारगेट में आ गया था, अभी 103 104 में जा रहा है, तो कहीं ना कहीं हमको लगता है कि अभी तो काउंटिंग बाकी है और चुनाव, चुनाव है, जनादेश मिला है, जनता खुल के वोट किए, वह भी वोट किए हैं और उस जगह में लोग उस जगह, बिहार को एक दूसरे नज़र से लोग देख रहे हैं, इसलिए वहाँ के जनता निश्चित रूप से महागठबंधन के ऊपर विश्वास जताएगा। आगे देखिए क्या होता है, हम लोग भी देख रहे हैं आपके साथ हैं।
चलिए, तो कांग्रेस की मैंने बात की, देबूदा हमारे साथ मौजूद थे। अब मैं सीधा चलूंगा आपके पास में, BJP के हमारे साथ जुड़े हुए BJP से शैलेंद्र जी। तो शैलेंद्र जी से जानने की कोशिश करूंगा, क्या जिस तरह से BJP one man army show की तरह से मोदी काम कर रहे हैं और कहीं ना कहीं जिस तरह से रुझान में BJP को पूर्ण बहुमत दिख रही है, दो दिन पहले जो आंकड़े दिखाए गए थे एग्जिट पोल में, तो क्या BJP अपने आप को हार मान चुकी थी या BJP तैयारी में थी कि नहीं हम रुझानों, हम एग्जिट पोल को नहीं मान करके हम डायरेक्ट काउंटिंग में जाएंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी गठबंधन के साथ चुनाव लड़ रही थी और गठबंधन में नीतीश कुमार को उन्होंने कह दिया था कि हमारा नेता नीतीश कुमार होंगे, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बनेंगे। और जिस प्रकार से केंद्र और राज्य डबल इंजन की सरकार की बात हो रही थी बिहार में, नीतीश कुमार से कुछ जनता नाराज जरूर थी, परंतु सभी लोगों ने अनुभव किया, देखा कि जिस प्रकार से केंद्र में नरेंद्र मोदी जी काम कर रहे हैं और बिहार प्रदेश में नीतीश जी काम कर रहे हैं, दोनों को मिलकर जिस प्रकार से पंद्रह साल पहले जब लालू जी की सरकार थी, जो उस सरकार को देखा है उसका कभी दिल अलाउ नहीं करेगा। नीतीश कुमार से नाराज जरूर होते, परंतु उसका दिल अलाउ नहीं किया कि वोट हम जाकर राजद को दे या वोट को बर्बाद करें। पाँच साल में एक बार मत आता है सरकार चुनने का। और सभी लोगों ने विश्वास किया कि नरेंद्र मोदी जी और नीतीश कुमार जी दोनों मिलकर इस प्रदेश में जो विकास किया है, विकास का मुद्दा पर वोटिंग हुआ है। और जो जनरल जो साइलेंट वोट था, साइलेंट वोट साइलेंट तरीका से अपने विवेक से काम किया और नतीजा वही हुआ कि मीडिया के लोगों ने जिस प्रकार से अपने सर्वे किया, सर्वे के अनुसार उनको लग रहा था कि इस बार वोट राजद के पक्ष में गया है, परंतु साइलेंट वोट था, जो निर्णायक वोट होता है, जो विवेक से अपने वोटिंग करते हैं, वो जब बूथ पर गए हैं तो उन्होंने निर्णय किया है कि नहीं, फिर से वो सरकार पंद्रह साल पुरानी सरकार को नहीं आना चाहिए। नीतीश कुमार जी ने जिस प्रकार से बिहार में अमन चैन का जीवन देने का काम किया, विकास के नाम पर जिस प्रकार से विकास किया, रोड बनाने का काम किया, और जिस प्रकार से केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार समाज के अंतिम व्यक्ति गरीबों का चिंता करने का काम किया है, जिस गरीब के घर में गैस का चूल्हा नहीं था, जिसके आयुष्मान भारत के माध्यम से उन्होंने इलाज का व्यवस्था किया, उन्होंने बैंक में अकाउंट खोलकर जनधन के माध्यम से इस लॉकडाउन में जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी ने लॉकडाउन में प्रत्येक गरीबों के अकाउंट में पाँच पाँच सौ रुपया करके दो हजार रुपया देने का काम किया, फिर अनाज देने का काम किया। पूरे देश में महामारी का स्थिति थी, परंतु बिहार में जनता पर कभी किसी को शिकवा और किसी प्रकार का कमी नहीं होने दिए मोदी जी। इस सारे विषय को देखते हुए वहाँ के जनता ने निर्णय किया कि नहीं, फिर से भारतीय जनता पार्टी और एनडीए की गठबंधन के सरकार को वोटिंग करना है, और उसी का नतीजा आपको दिखाई दे रहा है कि पूर्ण बहुमत की सरकार भारतीय जनता पार्टी एनडीए की सरकार बनेगी।
हालांकि शैलेंद्र जी जो बात बोल रहे हैं पूर्ण बहुमत की सरकार भारतीय जनता पार्टी की बनेगी, ठीक है, मैं ये बात मानता हूं, लेकिन आपसे ये पहला एक क्वेश्चन है मेरा, जिस तरह से पूरे बिहार प्रदेश में आप कह रहे हैं कि हमने काम किया, हमने विकास किया, जिसके नाम पर लोगों ने वोट दिया, लोग डरते हैं जंगल राज से, लेकिन मैं कहता हूं कि इस बार आपकी भारतीय जनता पार्टी या आपके एनडीए ने क्यों नहीं विकास के मुद्दे पर वोट मांगा? पहली बात मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्यों नहीं विकास के मुद्दे पर वोट? क्योंकि जो पंद्रह साल पहले, क्योंकि लालू अभी आपके प्रदेश में थे नहीं, तो आपने लालू को ही क्यों मुद्दा बनाते हैं बार बार आप लोग?
देखिए, लालू की मुद्दा जब जब लालू के नाम पर, लालू के नाम पर भी गठबंधन जो महागठबंधन है, कहीं ना कहीं लालू के नाम पर है और लागू को, लालू के विचारों को लेकर उन्होंने वोट मांगने का काम किया, तो स्वाभाविक रूप से हमने इस बातों को दोहराएंगे कि जो अगला नेता जो है, महागठबंधन का जो नेता है, वो नेता लालू प्रसाद के बेटे हैं, उनका कैरेक्टर, उनका चरित्र, उनका योग्यता को देखिए और उसके बाद निर्णय लिए। और विकास के नाम पर ही वोटिंग हुआ है और विकास के नाम पर ही बिहार का जनता वोट किया है। बिहार का जनता और बिहार में जब चुनाव होता है तो पूरा देश नहीं, पूरा वर्ल्ड देखता है कि बिहार में क्या हो रहा है। इसलिए बिहार के लोग पूरे देश नहीं, विश्व में हैं, एक एक चीज़ों को उन्होंने अनुभव करते हैं। अमेरिका में बैठे वाले बिहार के लोग भी बिहार के बारे में चिंता करते हैं कि आने वाले दिनों में किसका सरकार बन रहा है। और जिस प्रकार से सुबह के रुझान से आप चर्चा होने लगी, अभी बैलेट पेपर केवल बैलेट का जो वोटिंग था वही खुला था, परंतु जब ईवीएम मशीन खुला तो आने लगा कि नहीं, बिहार के जनता ने सही निर्णय लिया है और एक अच्छी सरकार चुनने का काम कर रही है।
और उस पर वोटिंग किया है।
बिहार की जनता ने अपना निर्णय दे दिया है, मतलब कि इन्होंने कहा कि साइलेंट वोटिंग के तहत में हमें वोट मिला है। तो चलिए फिर इसी बात पर हम बात करते हैं कि साइलेंट वोट में जिस तरह से एनडीए को वोट मिला है, तो क्या कांग्रेस उसमें कहाँ पिछड़ गई? क्या कांग्रेस या महागठबंधन में जिस तरह से कांग्रेस मौजूद थी, तो कांग्रेस को क्या लगता है कि कांग्रेस कैसे पिछड़ रही है? पिछली बार मैं बात फिर वही जा रहा हूँ, चालीस सीट, जिस तरह चालीस सीट था आपके पास में और चालीस सीट से आप घूम करके आप फिर बाईस बीस के आसपास में आप आ रहे हैं, हो सकता है बढ़ भी जाए आपका सीट, अभी रुझानों में हम चल रहे हैं। इसी तरह RJD जिस तरह से सेवेंटी प्लस में चल रही थी, RJD को कहाँ नुकसान हो सकता है, लेफ्ट आपके साथ है तो लेफ्ट को भी नुकसान होता दिख रहा है, तो आप कहाँ चूक गए देबू जी?
देखिए, निश्चित रूप चुकने की बात नहीं है। जैसे जैसे कि जितना भी जनसभा हुई है और जितने भी लोग को लोग हम लोग को जो बोलना था वो बोले। हम लोग ये के मुद्दा, रोजगार के मुद्दा पर चुनाव लड़े थे, तो जहां पर वहां पर विकास, शिक्षा के मुद्दा पर चुनाव लड़े थे। भाजपा के लोग तो कहा किसान बिल लेके आए, क्यों नहीं किसान के मुद्दे पर चुनाव लड़े? किसान बहुत बड़ा ये था, वो फैक्टर था, लेकिन किसान के मुद्दे में क्यों नहीं चुनाव? जो भी BJP अपने जो ये लेके आए उनको क्या है, पंद्रह साल प्रीवियस में चल जाते हैं, वो पीछे चल के बात करते हैं। मौजूदा मौजूदा जो स्थिति है उस स्थिति में बात करें ना, आज क्या चाहिए? आज रोजगार चाहिए। लॉकडाउन में आप देखें कि कितने दूर से मजदूर पैदल वहां से ये मैंने पैदल चल चल के पाँव में छाला पड़ गया, खून निकल रहा था, तो उस समय सरकार ने देखा। लेकिन एक बात तो जरूर है, इसको अभी जो इस तरह के रुझान आ रही है, निश्चित रूप से आगे महागठबंधन की सरकार बनेगी। अभी तो थोड़ा सा जो परिस्थितियां हैं, सुबह जिस तरह का परिस्थितियां थी, आपको थोड़ा थोड़ा अगल बदलते रहता है। एक क्रिकेट मैच जैसे होता है कि कहीं पर दो विकेट गिर गया तो उसके बाद फिर ये करके असमंजस ये हो जाता है, लेकिन वैसे कोई बात नहीं है। मैं निश्चित रूप से कहता हूँ महागठबंधन को जनादेश मिलेगा और महागठबंधन ये करेगा। लेकिन तेजस्वी जी जिस तरह का ताबड़तोड़ ये मेहनत किए हैं और कांग्रेस को लोग भी जिस तरह का मेहनत किए हैं, निश्चित रूप से आगे पीछे मैंने पूर्व में भी कहा है कि कहीं पर कम बेसी का वोट का मार्जिन है, हम पैंतीस से ऊपर जाने का जाएंगे, ये निश्चित रूप से पैंतीस के ऊपर हम लोग जाएंगे, कांग्रेस की सीट आएगी।
जिस तरह से पूर्ण, जिस तरह से साफ शब्दों में ये भी कह रहे हैं देबू दाबी कि हम पैंतीस ऊपर जाएंगे और एनडीए की सरकार बनती दिख रही है रुझानों के तहत में। अभी तक जिस तरह से मैं ये कह सकता हूँ सात या आठ राउंड का पिटारा खुला है और आप देख सकते हैं जैसे कि दो सौ तैंतीस, दो सौ तैंतीस, दो सौ माने दो सौ तैंतालीस सीटों का जो रुझान लगभग सामने आ चुका है, इसमें एक सौ तीस सीट के आसपास में जो है कि बढ़त बना रखा है अपने आपस में एनडीए ने, और एक सौ एक से एक सौ दो के बीच में आपके महागठबंधन फंसे हुए हैं और अन्य कुछ अन्य जो है वो ग्यारह से बारह सीटों पर आगे चल रहे हैं। अट्ठाईस से तीस सीटों पर मैं कह सकता हूं अट्ठाईस से तीस सीटों पर कांटे की टक्कर हो रही है। तो कांटे की टक्कर किनमें हो रही है ये भी मैं आपको बताना चाहूंगा। कांटे की टक्कर हो रही उन्हीं में जो BJP छोड़कर लोजपा में गए, जो लोजपा छोड़कर BJP में आए हैं, जो कांग्रेस छोड़कर BJP में गए हैं, जो जदयू छोड़कर BJP में गए हैं। कुछ इस तरह के जो कैंडिडेट है कहीं ना कहीं वो लोग जिन आपस में, और मुझे लगता है कि इन्हीं लोगों को लेकर के सरकार कहीं ना कहीं बनती दिखेगी आपको। क्योंकि आप खुद देखें, अगर ये 30 से 35 सीटों पर अगर जिस तरह से आंकड़े कांटे की टक्कर चल रही है और जिस तरह से रुझान आगे पीछे हो रहा है, अगर कहीं रुझान आगे पीछे होता है तो मुझे लगता है कि अन्य की दरकार हो सकती है। खैर ये रुझान है, आने वाला समय मैं कहूंगा चार बजे तक ये पूरा क्लियर हो जाएगा सरकार किसकी बनती दिखेगी। वापस देपूदा से एक क्वेश्चन, इन्होंने कहा हमने रोजगार को हमेशा मुद्दा बना के रखा, हमने विकास को हमेशा मुद्दा बना रखा। हालांकि मैं भी ये बात मानता हूं कि रोजगार और मुद्दे को इन्होंने विकास का मुद्दा जरूर बनाया, क्योंकि मोदी जी ने जिस जब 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 इनको टारगेट किया, जब जब भाजपा की सरकार, जब जब एनडीए ने इनको टारगेट किया, इनका साफ शब्दों में उन टारगेट से अलग हट करके इन्होंने एक ही टारगेट को रखा, वो टारगेट था रोजगार और मुद्दा। फिर भी ये क्यों चूके और चूकने की स्थिति में क्यों आए और क्यों इनकी सीटों पर कम मार्जिन हारा, ये देखने वाली बात होगी। तो देबूदा, आखिर ऐसा क्या हो रहा है आप लोगों के साथ कि आप बिहार प्रदेश में चुनाव तक जाते हैं, चुनाव से फिर वापस आ जाते हैं? जिस तरह से पिछली बार 2014 की अगर मैं बात करूं, आप लोगों ने सरकार बनाया, 2015 की बात करूं, माफ कीजिएगा, 2015 में जो विधानसभा हुआ था आप लोगों ने सरकार बनाया, आपकी सरकार बनी, JDU, RJD और कांग्रेस ने मिलकर सरकार बना लिया। लेकिन फिलहाल बीच में ऐसा, बीच में भ्रष्टाचार को लेकर के बातें उठते थे तेजस्वी के ऊपर में, और वहां से सरकार JDU वापस अपना ले, समर्थन लेकर के आपको बीच चौराहे पर छोड़ देती है। लेकिन आज फिर आपको मौका मिला, फिर आप वही स्थिति में।
निश्चित रूप से गठबंधन के धर्म हमने निभाया। जैसे JDU गठबंधन का धर्म नहीं निभाया, उन्होंने क्या कहा था, मैं जमीन पर धंस जाऊंगा लेकिन BJP का साथ नहीं जाऊंगा। राजनीति परिस्थितियां इस तरह का उन लोग उन्होंने ये किया कि राजनीति में इस तरह का भी लोग होते हैं जो अपने आप का सम्मान भी नहीं ये करते। आज उनको उनको जिस तरह का नीतीश जी को जिस तरह का वहां पर पलटू राम बोला जाता है, पूरे बिहार में पलटू राम बोला जाता है, तो उस समय जो सरकार बनी थी निश्चित रूप से आज अगर उस तरह का हम लोग का सरकार चलते रहता, RJD कांग्रेस और JDU का सरकार का चलता रहता, तो निश्चित रूप से रोजगार को हम लोग मुद्दा बनाए थे, रोजगार हम लोग देते। किसान की बात जहां तक है, देखिए एमपी में हम लोग का जितना दिन सरकार था, उसके बाद कमलनाथ जी अपने एमपी एमपी में किसान का बिल माफ करने की बात थी, तो सरकार जैसे बना उन्होंने बिल माफ किया। मैंने मेरे कत, कांग्रेस के कथनी और करनी में कहीं पर फर्क नहीं दिखेगा। मैंने कभी झूठ बोलने का काम नहीं किया। राहुल जी बताते हैं, कभी बताइए ना राहुल जी कभी भी झूठ बोलने का काम किया, कभी नहीं। पूर्व में भी देखिए कोविड के लिए के राहुल जी जो अनुमान लगाए थे, आज वही घटना हुआ। सभी चीज पर हम लोगों ने कभी भी जनता को बरगलाने का काम नहीं किया। जनता के पास अपना प्रोजेक्ट अपने आप को बताने का ये नहीं किए कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे करेंगे नहीं। दो करोड़ नौकरी कहाँ गया भैया? किसान के मुद्दे पर आप क्यों नहीं वोट मांगते हैं? नौकरी के मुद्दे पर क्यों नहीं वोट मांगते हैं? तो लोगों को बरगलाने का काम इन्होंने BJP के लोगों ने किया और RJD के ये, ये आपका JDU के लोगों ने किया। निश्चित रूप से अगर उस तरह की बात होती तो आज JDU की सीट क्यों घट गई?
BJP के सीट क्यों बढ़ गई? तो लोगों को बरगलाने, बरगला के जिस तरह का वोट लेने का काम करता है, कांग्रेस वो चीज नहीं करती, कांग्रेस मुद्दे पर चुनाव लड़ती है।
देबू चटर्जी, जिस तरह से आपने कहा कांग्रेस मुद्दे पर चुनाव लड़ती है, तो मुझे सिर्फ इतना बता, अगर मुद्दा BJP ने आपको दिया, चाहे वो किसान बिल हो, चाहे इससे पहले आपने देखा कि रोजगार के मुद्दे पर आपने कहा दो करोड़ का बात था, दो करोड़ रोजगार मोदी जी ने कहा था कि देंगे, शायद वो नहीं दे पाए, लेकिन जब मुद्दा आपको मिलता है, आपको सीधा टेबल टॉक करने की बात की जाती है, तो आप उससे क्यों चुक जाते हैं? पहला, आप गरीबों की बात कर रहे हैं, गरीबों की सरकार है, चाहे गरीबों, गरीब की सेवा करने के लिए कांग्रेस पार्टी जानी जाती है, मैं मान रहा हूं, लेकिन राहुल गांधी क्यों ऐसी गलती कर देते हैं कि वो मीडिया में हब बन जाते हैं? पहली बात, क्योंकि जब आप किसान विरोधी बिल की बात कर रहे हैं तो किसान विरोधी के लिए वो ट्रैक्टर में बैठ करके सोफा लगवा करके बैठ करके जाते हैं, तो ये किस तरह के लोगों को आप उनके रुख तक क्यों नहीं पहुंच पा रहे हैं? कहीं आपको लगता है कि गलती हो रही है हम लोगों से?
देखिए, ऐसा है कि कुछ मानसिकता उस तरह का बन गया कि राहुल जी को किस तरह का ये करना है। तो ऐसे एक एक घटना भी मैं बताता हूँ।
देखिए, ये मानसिकता नहीं है, आप खुद देखिए, आप अपने ट्रैक्टर बिल, बिल पे आप बोलते हैं कि आप किसान विरोधी बिल पे बात कर रहे हैं, आप ट्रैक्टर पे सोफा लगा करके आप बैठ करके जा रहे हैं। ये गरीब जनता जो किसान है वो तो सोफे पे अगर चढ़ेगी तो वो देखेगी कि भाई ये कल का युवराज आज हमारे लिए यहां पर आया, धूप में चल रहा है और अब ट्रैक्टर पर सोफा, ये बताइए आप मुझे।
चलिए, अच्छा है कि कम से कम ट्रैक्टर में सोफा किसी को दिखा और ये किया, तो ऐसे वैसे बात नहीं है कि सोफा लगा दिया तो ये क्या उसको दिखा, लेकिन वो कर क्या रहे हैं, किसके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, ये भी एक बात है, तो उसको नहीं दिखता है। एक बात मैं बताता हूँ, राहुल जी का बात पर कभी भी BJP कोई भी बात पर आके जब राहुल जी कुछ अगर बोलते हैं तो सत्रह BJP का प्रवक्ता मीडिया पर आके बोलने लगते हैं, तो राहुल जी को हल्का में नहीं लेते वो लोग, राहुल जी हल्का है भी नहीं। दूसरी बात मैं बता दूं तो प्रधानमंत्री जी एक जगह में भाषण में ये कर रहे थे, कबीर जी का और गुरु नानक जी का, स्वामी विवेकानंद जी का इसी जगह बैठ के मंथन किए थे, ये बात उन्होंने कहा था। तो भैया उन लोग का जन्म में पाँच सौ साढ़े पाँच सौ साल का फर्क था, इतिहास भूगोल भी जानना होगा, तो उनको बहुत ज्यादा हाईलाइट नहीं किया गया। राहुल जी का कोई भी बात आ जाता तो हाईलाइट हो जाता है, पच्चीस प्रवक्ता आ जाते हैं ये करके, तो उनको उनको किसी तरह का आज भ्रष्टाचार की बात करके BJP ने कांग्रेस को सरकार का भ्रष्टाचार, भैया भ्रष्टाचार उजागर क्यों नहीं हुआ? छह साल में भारत नहीं बना है, सत्तर साल का भारत छह साल में नहीं बना है। अटल जी का भी सरकार था।
छह, सत्तर साल में भारत है, छह साल का भारत, सत्तर साल के विकास, आप विकास के मुद्दे पर अगर मैं सत्तर साल पीछे जाऊं और अब सत्तर साल के छह साल पे आऊं तो क्या आपको लगता है विकास हुआ उससे ज्यादा?
नहीं नहीं, छह साल में विकास आपका कहां पर हुआ वो बताइए ना कि क्या विकास हुआ है छह साल में। छह साल में नोटबंदी से फायदा क्या हुआ, काला धन कहाँ आया, दो करोड़ नौकरी कहाँ गया, पंद्रह लाख रुपया किसके अकाउंट में आया, किसान भी
तो three G, three G four G जीजा जी भी तो चलेगा ना, तो अब तो भी नहीं है ना।
नहीं नहीं थ्री जी नहीं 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 थ्री जी फोर जी जीजा जी कहाँ गए, क्या क्या कर दिए थ्री जी फोर जी में? आप ये करके क्या कोल घोटाले के बात ले गए मनमोहन सिंह जी के ऊपर, उतने उतने ये प्रसिद्ध ये ये रहे हैं, मनमोहन सिंह जी के ऊपर में बात ये करके लेके आए तो क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने ये मैंने खारिज कर दिया उनके बाद। अभी देखिए परेशान करने के लिए ये किसी, अभी एक तो चीज बताइए, सहारा सहारा कांड लेके बंगाल में इसको लेके आता है, तो जब BJP में आता है तो वो ठीक हो जाता है। तो ये परिस्थिति है कि आपको डरा के धमका के BJP इस तरह का करने के लिए तोड़ जोड़ कर, जैसे मध्य प्रदेश में देखिए तोड़ के उसके बाद सरकार बनाए, राजस्थान में भी शुरू किए थे, हम लोग सतर्क थे, ये के ये किए, हम लोग देखे अपने अपने नजर में रखे थे, नहीं हुआ राजस्थान। तो इस तरह का परिप्रेक्ष्य राजनीतिक, ये छह साल में इस तरह का राजनीतिक माहौल बदला है, है ना। लोग लोग इतना परेशान हो गए। इस तरह का सत्तर साल में इस तरह का राजनीतिक माहौल कभी नहीं बदला था। छह साल में जिस तरह का राजनीतिक माहौल बदला, जिस तरह का परिस्थिति आई, ये अघोषित आपातकाल की स्थिति भारतवर्ष में बना हुआ।
बिहार से चूक गए।
नहीं, बिहार से नहीं चुके, अभी तो आपको पता है ना, अभी तो रुझान है, अभी बहुत कुछ है, अब देखते जाइए। मैं तो आपको बता रहा हूँ, अभी भी मैं बता रहा हूँ कि महागठबंधन की सरकार बनेगी। अभी तो सात राउंड आठ राउंड का राउंड हुआ ही है, उन्नीस राउंड इक्कीस राउंड उन्नीस राउंड लगभग बीस राउंड है, अभी बहुत कुछ है। अभी देखिए ना आगे पीछे होगा।
किसका पलड़ा होगा भारी, अब किसकी बारी? मतलब कि ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि आपको पता है कि चुनाव चल रहे हैं और चुनाव के बाद समीकरण जो बनता है, प्रदेश में सीएम को लेकर के मुखिया का चेहरा तय तय होता है। BJP ने अपना सीएम चेहरा तय कर रखा नीतीश कुमार, हालांकि ये तब तय था, लेकिन अब जिस तरह से BJP को बढ़त मिल रही है सीटों पे, तो क्या वो अपना सीएम चेहरा बरकरार रखेगी? शैलेंद्र जी।
देखिए, हम लोग का गठबंधन की सरकार और गठबंधन में जो बातें होती है वो डंका के चोट पर होती है और भारतीय जनता पार्टी ने तय किया है कि हमारे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार होंगे। हमारी अधिक सीट मिलने के बाद भी हमारे ही मुख्यमंत्री होंगे, नीतीश कुमार ही मुख्यमंत्री होंगे। जहाँ तक अभी हमारे भाई कांग्रेस के नेता देवू जी ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी केवल बरगलाती है, जनता को मूर्ख बनाती है। जनता इतना मूर्ख नहीं है। सत्तर साल जिन्होंने शासन किया देश पर, जो कोई गरीब कभी सोचा नहीं था कि मेरा भी बैंक में अकाउंट होगा, कभी बैंक का मुंह नहीं देखा था, उसको बैंक अकाउंट जीरो बैलेंस पर खोलने का काम नरेंद्र मोदी ने किया। वो गरीब कभी सोचा नहीं था कि हमारे घर में भी गैस के चूल्हे पर खाना बनेगा, उस गरीब के घर में गैस चूल्हा देने का काम किया। वो गरीब कभी सोचा नहीं था कि मेरा भी इलाज, फ्री इलाज, पांच लाख तक का फ्री इलाज आयुष्मान भारत के माध्यम से होगा, उस गरीब का इलाज कराने का काम नरेंद्र मोदी ने किया। वो किसान कभी नहीं सोचा था। आज हमारे देवी चटर्जी जी कहते हैं कि नरेंद्र मोदी ने जो काम किया आजाद भारत में कभी कोई सोचा भी नहीं होगा, इस प्रकार का काम कभी सोचा नहीं होगा, वैसा काम करने का नरेंद्र मोदी ने किया। आज उसी का परिणाम है कि बिहार के जनता ने, गरीब ने, हम लोगों ने क्षेत्र में गया, वैसे गरीब दलित परिवार में गया और उस बच्चा सब कहता मोदी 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 मोदी। क्यों कहा मोदी मोदी भाई?
उसने देखा कि मोदी ही एक ऐसा व्यक्ति है कि गरीबों का इज्जत मान सम्मान दे सकता है, गरीबों के बारे में सोच सकता है, गरीबों के घर में रोशनी जला सकता है। अगर कोई देश में कोई नेता है तो नरेंद्र मोदी है। और उसी का परिणाम है कि भारतीय जनता पार्टी को सबसे अधिक आज, आज सीट मिला है, बहत्तर से ऊपर जा रहा है भारतीय जनता पार्टी।
कब तक मोदी के नाम पे आप वोट मांगे? क्योंकि देखिए मोदी की भी अब उम्र हो रही है, आप लोगों ने एक सीमा तय कर रखा है, इकहत्तर के बाद सीनियर सिटीजन चुनाव नहीं लड़ेंगे, इकहत्तर के बाद देश वो नहीं चलाएंगे। तो आपके ही सोचे हुए, अगर आप उसी पर बात करें तो कब तक आप मोदी, मोदी के बाद कौन?
देखिए, हमारे दल में हम लोग नेता जिसको चुनते हैं उसको नेता मानते हैं। यहाँ कोई परिवारवाद नहीं है, वंशवाद नहीं है कि इंदिरा गांधी के बाद राजीव गांधी, राजीव गांधी के बाद राहुल, सोनिया गांधी, सोनिया के बाद राहुल गांधी, राहुल के बाद प्रियंका गांधी। यहाँ वंशवाद नहीं है। हमारे इतिहास उठाकर देखिए, भारतीय जनता पार्टी में कोई वंशवाद नहीं है। हमारे देश के नेता अटल बिहारी वाजपेयी थे, राजनाथ सिंह थे, हैं, नरेंद्र मोदी हैं। फिर कोई ना कोई एक नरेंद्र मोदी जैसा हजारों की संख्या में हमारे दल में ऐसे लोग हैं जिसको भारतीय जनता पार्टी ले आकर साबित करेगी और उनके नेतृत्व में काम होगा। मोदी जी को जिम्मेवारी दी गई है और मोदी जी जब भारतीय जनता पार्टी ने जिम्मेवारी दी है उस जिम्मेवारी को लेकर वो काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि यहाँ वंशवाद है। और जहाँ पर वंशवाद होता है, आज लालू जी का बेटा मैट्रिक फेल व्यक्ति, बिहार की जनता इतनी पढ़ी लिखी व्यक्ति मैट्रिक फेल को मुख्यमंत्री बनाएगा, ऐसा नहीं कर सकता है। हम लोग कहा था कि बिहार की जनता निर्णय लेगी, गरीब भी जानता है, गरीब भी चाहता है कि एक अच्छे व्यक्ति, एक पढ़ा लिखा व्यक्ति ये बिहार का मुख्यमंत्री बने जो विकास कर सकता है। नीतीश कुमार भी ऐसा व्यक्ति है कि परिवारवाद का काम नहीं किया। नीतीश कुमार का बेबी बेटा है, वो भी बेटे का अपना नेता बना सकते थे, परंतु ऐसा काम नहीं किया। परंतु आज वहाँ परिवारवाद जहाँ भी आया उसका नाश हुआ। और मैं देबू जी से आग्रह करूंगा कि अभी भी आप लोग सोचिए समझिए, परिवारवाद पर कितने दिन तक आप लोग अपने कांग्रेस को लेकर चलिएगा। परिवारवाद को खत्म कर कर कांग्रेस में एक से एक दिग्गज नेता थे जो काम कर सकते थे, परंतु वहाँ पर परिवारवाद है और जहाँ पर परिवारवाद होगा उसका विकास कभी नहीं होगा।
सलीम जी, मेरा आपसे एक और क्वेश्चन है। जिस तरह से मैनिफेस्टो BJP ने अपना जारी किया था, उस मैनिफेस्टो में BJP ने लिखा था बिहार प्रदेश को कोरोना की दवा मुफ्त, जबकि पूरा देश कोरोना महामारी के इस दंश से, इस विध्वंस से झेल रहा था। आप लोगों ने ऐसे समय में नहीं लगता कि आप लोगों ने किसी के साथ मजाक किया, या पूरे प्रदेश, बिहार प्रदेश, मैं पूरे हिंदुस्तान की बात करूंगा, क्यों नहीं पूरे हिंदुस्तान को कोरोना वैक्सीन फ्री मिलना चाहिए? चुनावी मुद्दे आप लोग ऐसे समय क्यों छोड़ते हैं?
देखिए, आपका हमारे नरेंद्र मोदी जी का भाषण आपने सुना होगा, वहाँ कुछ नहीं है, सभी को कोरोना फ्री मिलेगा।
हर गरीब हर व्यक्ति को मिलेगा, उन्होंने कहा था। ये केवल एक चुनाव में लोगों ने प्रचार किया कि हाँ भारतीय जनता पार्टी के लोग कह रहे हैं कि कोरोना फिर हम आपको वैक्सीन देंगे, नहीं, ऐसी बात नहीं है। अगर वैक्सीन मिलेगा, वैक्सीन आएगा तो सबको ही एक समान मिलेगा, पूरे विश्व को नहीं, पूरे देश को। भारतीय जनता पार्टी पूरे देश को एक समान करेगी, ये चुनाव मुद्दा नहीं रहेगा। जिस प्रकार से पूरे देश को उन्होंने फ्री चावल देने का काम किया, कोरोना में पूरे देश को फ्री दिया, जिस प्रकार से उन्होंने सभी गरीबों के अकाउंट में पैसा दिया, ये नहीं देखा कि अगला है, ये पिछड़ा है, ये पैसे वाले जिसका भी अकाउंट था, जो गरीब थे सबके अकाउंट में दिया। तो नरेंद्र मोदी के सामने पूरा देश एक है, अगर फ्री मिलेगा तो सभी को मिलेगा। ऐसा नहीं है कि हाँ चुनाव है तो चुनाव कहीं प्रदेश से मिलेगा और झारखंड में नहीं भी मिलेगा, बंगाल में नहीं मिलेगा, नहीं, ऐसा नहीं है, सबको मिलेगा। अगर फ्री मिलेगा तो सबको मिलेगा।
रोजगार की बात अगर हम करें, रोजगार के मुद्दे पर जिस तरह से आपने कहा कि विकास, देश विकास की तरफ जा रहा, हमारा देश आज़ाद हिंद भारत की तरफ जो जितना हमारा विकास हुआ है, उसी विकास के मुद्दे पर जिस तरह से मोदी जी ने कहा था कि मैं दो करोड़ रोजगार दूंगा, पहला उन्होंने कहा था कि आर्थिक स्थिति के मामले में देश हमारा सबसे ज़्यादा विकसित देश होगा। लेकिन आज आर्थिक स्थिति देखा जाए तो हमारे देश की जो हालात हैं, मैं थोड़ा बिहार चुनाव से अलग हट करके आपसे बात करूंगा क्योंकि ये भी मुद्दा एक ऐसा मुद्दा है जो अब हर जगह मुद्दा बनेगा। जीडीपी हमारा जो है देखने को माइनस ट्वेंटी थ्री चला जाता है, मतलब माइनस ट्वेंटी थ्री जाने के बाद आप समझ सकते हैं कि आर्थिक जो हिंदुस्तान की जो आर्थिक स्थिति है वो कहीं ना कहीं देश बदतर स्थिति में चली जाती है। पहला रोजगार के मुद्दे पर हम काफ़ी पिछड़ गए हैं। तो BJP ऐसे समय पर, जिस समय BJP को रोजगार पर बात करनी चाहिए, BJP रोजगार की बात नहीं करके राम मंदिर की बात करती है। जिस समय आर्थिक स्थिति को जीडीपी की बात करनी चाहिए, वो उसको छोड़कर तीन सौ सत्तर की बात करती है। आखिर ऐसे मुद्दे को आप लोग छोड़कर क्यों भागते हैं?
देखिए, ऐसा नहीं है कि रोजगार से हम लोग रोजगार की बात नहीं करते हैं। रोजगार का मतलब क्या, केवल सरकारी नौकरी ही रोजगार होता है क्या? आज छोटा उदाहरण दे रहा हूं मैं, आज आदित्यपुर कंडरा रोड बना, आपको याद होगा एक समय था मधु कोड़ा की सरकार थी कि जहां पर पैदल भी नहीं जा सकते थे, सरायकेला जाने पे आप रोते थे। परंतु जब मुंडा जी के नेतृत्व में सरकार बनी या जो रोड बना, उस रोड से आदित्यपुर का नहीं पूरे जिला का तक, तकदीर और तस्वीर बदल गया। आज कितनी कंपनियां, नई नई कंपनियां लगी, उस कंपनियों में कितनों लोगों को रोजगार मिला। उस रोड बनने से कई बिल्डर आए, हजारों की संख्या में बिल्डिंगें बनी, उस बिल्डिंग में काम करने वाले मजदूर को रोजगार मिला कि नहीं मिला? वहां पर जब जो भी कंपनियां बनी उस कंपनी में रोजगार मिला कि नहीं मिला? केवल सरकारी आंकड़े के माध्यम से ही रोजगार मिले ऐसी बात नहीं है, हर क्षेत्र में रोजगार मिलना चाहिए। अगर विकास का काम होगा, अगर रोड बनेगा तो उसमें लेबर लगेगा, उसको भी रोजगार मिलेगा। अगर कंपनी बने उसमें इंजीनियर लगेगा, उसको भी रोजगार मिलेगा। तो इस प्रकार से नरेंद्र मोदी जी की सरकार में जितने भी विकास हो रहा है वहां पर रोजगार मिल रहा है और रोजगार देने का हम लोगों ने काम किया, ऐसी बात नहीं है। अब है क्या कि सबको सरकारी नौकरी चाहिए, तो सरकारी नौकरी का भी एक पैमाना है, सरकारी नौकरी का भी एक पैमाना है। और सरकारी नौकरी में भी आज मोदी जी ने जिस प्रकार से एक सिस्टम बनाकर कि आप एक ही परीक्षा होगा, उसी परीक्षा से हर विभाग का सिलेक्शन होगा। किस कितना बड़ा उन्होंने काम किया कि एक परीक्षा में, जो परीक्षा में बच्चों हजारों हजार रुपया लगाकर हर विभाग के लिए अलग अलग फॉर्म भरते थे, मोदी जी ने कहा कि ऐसा नहीं होगा, अब एक ही फॉर्म भरे गए और उसी में से हम लोग हर विभाग के लिए उसी परीक्षा में से हम लोग छांट कर और रोजगार देने का काम करेंगे।
तो, तो बिहार जिस तरह से रुझानों की तरफ में, फिर अभी मैं बताना चाहूँगा अब तक का जो अपडेट है, रुझान में BJP आ गई और एनडीए मतलब कि पूर्ण बहुमत की सरकार बनती दिख रही है। महागठबंधन पिछड़ रहे हैं और तेज प्रताप और TEJASVIYADAV दोनों आगे चल रहे हैं। हसनपुर से तेज प्रताप आगे चल रहे हैं, राघोपुर से तेज तेजस्वी आगे चल रहे हैं। उसके बाद शत्रुघ्न सिन्हा के बेटे ने, जिस तरह शत्रुघ्न सिन्हा पहले BJP में हुआ करते थे, बाद में कांग्रेस में आ गए। अब बांकीपुर विधानसभा से उन्हें टिकट मिला था, उनके बेटे को लव को जो टिकट मिला था बांकीपुर विधानसभा से टिकट मिला था। मैं आपको बता दूं, बांकीपुर, बांकीपुर वो विधानसभा है जहां से नितिन नबीन आते हैं। वो कद्दावर नेता है और बहुत अच्छे कार्यों के बारे में जाने जाते हैं नितिन नबीन। तो नितिन नबीन ही आगे चल रहे हैं और लव और प्लूरल्स पार्टी की जो वहाँ, पुष्पम प्रिया चौधरी थी वो भी काफ़ी पीछे चल रही है। इस तरह से उन्होंने भी कहा था कि मैं सरकार बनाऊंगी और हमारी सरकार बदलेगी, सरकार बदलेगी और हम सरकार में आएंगे, उन्होंने कहा था। और वो खुद भी बांकीपुर विधानसभा से चुनाव लड़ रही थी। लेकिन सबका लगता है कि स्थिति बहुत ही खराब है वहाँ पे और लव भी काफ़ी पीछे चल रहे हैं, कांग्रेस से हैं और शत्रुघ्न सिन्हा के सुपुत्र हैं। इसलिए अब मैं वापस फिर कांग्रेस के पास चलूंगा। कांग्रेस फिर पिछड़ती हुई नजर आ रही है। कांग्रेस जिस तरह से वो बार बार कह रहे हैं रुझानों में, तो अब लगभग ये रुझान से साफ हो चुका है सरकार किसकी बनेगी, क्योंकि लगभग जो है एक बजे के ऊपर के अंतराल की अगर मैं बात करूं तो यहाँ लगभग तय हो जाता है, आठ, आठ अंतराल के बाद में आठ रुझानों के मतदानों को देखते हुए तय हो जाता है कि सरकार किसकी बनती दिखेगी। हर चैनल के हेडलाइन भी बदल चुके हैं, हर चैनल जिस तरह से पहले एग्जिट पोल को वो अपना रुख दिखा रहे थे महागठबंधन में, और BJP के लगभग नेता ये बोल रहे थे कि हमें, हम इतराते नहीं हैं, हम रुझानों, हम रुझानों पर भी भरोसा नहीं करेंगे, हम सरकार बनाने पर भरोसा करेंगे। मतलब वो पहले से पूर्ण विश्वास में थे कि सरकार हमारी बनेगी। और उसी तरह जिस तरह से रुझानों में और एग्जिट पोल में महागठबंधन को आगे दिखाया गया था, लेकिन आज स्थिति ये है एक बजे के बाद तो मैं ये कहूंगा कि महागठबंधन पिछड़ता हुआ नजर आ रहा है। आखिर क्यों, क्या था कारण? इन्होंने रोजगार को मुद्दा बनाया, इन्होंने विकास को मुद्दा बनाया, लेकिन क्या TEJASVIYADAV या मैं कहूं कांग्रेस का कोई चेहरा या महागठबंधन का कोई ऐसा चेहरा जो शायद लोगों को रुझा नहीं सका, लोगों को समझा नहीं सका, क्या आज उससे फिर पिछड़ गए? देबू जी।
नहीं, ऐसे बात नहीं है। तीस पैंतीस सीट पे तो जो जिस तरह का रुझान तीस पैंतीस सीट में है वो तीस पैंतीस सीट निर्णायक निर्णायक होगा। अब रही बात की जो शैलेंद्र भाई ने जो चीज़ बताया अभी कोविड वाला जो आपने ये किया, निश्चित रूप से ये दर्शाता है। मैंने पहले भी कहा कि बरगलाने वाला जो वाला बात है तो बरगलाने वाला ही बात हुआ, जबकि कोविड के बात की है कि बिहार को ही चुनाव में आपको लाना था, पूरे देश में कोविड महामारी का बात है, उसलिए इसलिए बरगलाने वाले बात मैंने पहले कहा, इसलिए कि वो ये चीज को साबित हो गया। दूसरी बात, ये के बात करते हैं कि माँ बाप बेटा बाप बेटा इस तरह मतलब पारिवारिक ये, ये करने के बाद कांग्रेस ने कांग्रेस ने देश के लिए कुर्बानी दी है। अच्छा बताइए तो BJP के किसने देश के लिए कुर्बानी दी है? एक भी आदमी बता दे तो बोलने की बात हो जाती है। अच्छा अमित शाह जी का बेटा क्या कौन सा क्रिकेटर थे उसको बीसीसीआई के सेक्रेटरी बना देने के लिए? तो रहा बात वहां पर कौन सा ऐसे पचास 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 हजार रुपया का उसका पूंजी रहता है, अस्सी हजार करोड़ रुपया का बिजनेस कर लेते हैं। भैया बता दो, वही व्यापार बता दो कि देश के जनता देश के युवा करे। तो कहीं ना कहीं इस तरह का बात है कि अब ये निश्चित रूप से जनता जान गई है। कहीं पर चुनाव चुनाव की बात जहां पर है, चुनाव में देखिए देश अभी रोजगार की बात है, रोजगार का बात हमेशा हम करते हैं, किसान की बात करते हैं, वही लड़ाई हम लोग लड़ते रहेंगे, हमेशा लड़ेंगे। जनादेश का बात जहां तक है, आप निश्चित रूप से देखिएगा कि ये तीस पैंतीस जो सीट है वो तीस पैंतीस सीट में हमारा निर्णायक रिजल्ट आएगा और महागठबंधन के पक्ष में रिजल्ट आएगा।
चलिए मैं आपको अपडेट बता दूं, अब तक के जो अपडेट है कि कैमूर से RJD के जो है पैंतीस तीन हजार पाँच सौ अठहत्तर वोटों से आगे चल रहे हैं। एनडीए एक सौ सत्ताईस पर, एनडीए एक सौ सत्ताईस पर है और वहीं RJD की मैं बात करूं तो एक सौ पाँच सीटों पर RJD आगे चल रही है। मतलब कि पूरे महागठबंधन की मैं बात कर रहा हूं वो एक सौ पाँच सीटों पर है और अन्य जो ग्यारह है, अन्य का मतलब आप उसमें लोजपा भी है, अन्य में निर्दलीय भी है, अन्य में वो विधायक भी हो सकते हैं जो पुराने जीत करके कांग्रेस, एलजेपी और BJP में चले गए थे। लेकिन उन सब सीटों पर निर्णायक जो मोड़ है वो पैंतीस और बत्तीस सीट की जो मैं बात कर रहा हूं, कांटे की टक्कर लगभग लगभग हो रही है उन लोगों के बीच में, तो वो सब सीट मायने रखता है। जिस तरह से देबूदा ने कहा कि सत्तर साल का हमारा इतिहास है, हम सत्तर साल हमने, अ, हमने लड़ाई लड़ी है और सत्तर साल लड़ करके हम लोगों ने आज़ादी के लिए लड़ाई, हम लोगों ने, हम देश के लिए शहीद हुए, ये इनका कहना है। परिवारवाद हमने नहीं बढ़ाया। अगर आपने परिवार, मैं बार बार इस बात को बोलूंगा देबूदा कि अगर आपने परिवारवाद नहीं बढ़ाया तो परिवार के अलावा, आपने परिवार के अलावा किसी और को मौका भी तो नहीं दिया।
ऐसा नहीं है। जिस आदमी का कांग्रेस में देखिए, मैं जिला अध्यक्ष रहा हूँ, मैं एक जमीनी कार्यकर्ता से पंचायत तक से लेके मैं जिला तक का सफर किया, आज जिला अध्यक्ष भी रहा, मैंने काम किया, कोई ऐसे कोई बात नहीं है। परिवार ही क्या कांग्रेस में क्या राहुल गांधी एक है और कोई नहीं है, ऐसा है क्या? सोनिया गांधी है क्या और कोई कोई ऐसा नहीं है।
नहीं, परिवार ऐसा नहीं, परिवार का मतलब कि वही उन्हीं के परिवार से अध्यक्ष, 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 ऐसा क्यों नहीं हो रहा कि वो परिवार से अध्यक्ष के रूप से बाहर निकले?
हमारे देखिए, कांग्रेस के कांग्रेस एक संगठन ऐसे है, कांग्रेस के संगठन में चुनाव होता है, यहाँ से प्रखंड से लेके आपका राष्ट्रीय राष्ट्रीय अध्यक्ष तक का चुनाव होता है। तो उसमें चुनाव में जो आदमी जाता जीतता है, जो जो कैंडिडेट रहते हैं, ऐसा नहीं कि राहुल गांधी जी अकेले नॉमिनेशन किया दूसरा कोई नहीं किया, ऐसा ही हुआ क्या? ऐसा नहीं है। वहां पर चुनाव होता है। यहाँ पर दूसरे पार्टी में क्या होता है, नॉमिनेट होता है, उसको नॉमिनेट कर दिया, उसको ये कर दिया। लेकिन बात है कि राहुल गांधी जब अध्यक्ष बने थे, राहुल गांधी को जब ये हुआ कि अध्यक्ष नहीं बनना, आपने ये किया पर बोला कि नहीं कोई कार्यकर्ता मेरे अध्यक्ष बनने के लिए मेरा लिए मत बोलो। राहुल गांधी ने कहा कि नहीं कहा किसी को बनाओ राष्ट्रीय अध्यक्ष, माननीय सोनिया गांधी जी वो अपने स्वविवेक से करें, तो वो बात नहीं है। क्या इससे पहले क्या कांग्रेस सत्तर साल में खाली गांधी परिवार ही क्या अध्यक्ष थे? ये नहीं है। आप बोलने की बात होगी, BJP के पास बोलने के लिए कुछ है नहीं।
BJP के पास। इसीलिए
आपको ऐसा लगता है शासन जिसको मिलता है वो उसका गलत उपयोग करता है? मैं क्वेश्चन इसलिए पूछ रहा हूँ कि आपने भी थोड़ी देर पहले कहा कि अमित शाह के बेटे जय शाह ने अस्सी हजार करोड़ की प्रॉपर्टी बना ली, तो राजस्थान में गहलोत सरकार है, उन्होंने भी अपने बेटे को वहां पर अध्यक्ष बना दिया क्रिकेट का।
देखिए देखिए क्रिकेट का अध्यक्ष बना दिया, उसके बाद एक
आरजेसीए का उन्होंने क्रिकेट का अध्यक्ष बना दिया। वैभव गहलोत कौन से क्रिकेटर थे?
नहीं नहीं हम बता रहे हैं कि नहीं, परिवारवाद वाला जब बात किया ना, मैं ये ये कह रहा हूँ, तो वो जब उस तरह का अमित शाह जिस तरह का अपने बेटा को ये करके बना दिया, तो वो परिवारवाद वाला बात बोल रहे थे, इसलिए मैं कहा। दूसरी बात यह है कि देखिए भाजपा के पास, भाजपा एक दिमाग आदमी का ब्रेन पढ़ लिया है कि ये बात ये बात अगर बोल देते हैं तो उसको वो करना है। आज बताइए छह साल के अंदर में जनहित के लिए क्या काम हो गया? राम मंदिर 370, कोई बात लेके आइए। वो कांग्रेस की, कांग्रेस सत्तर साल में क्या किया भैया? जितने भी कांग्रेस आज विकास किया, आज एयरपोर्ट कितना था, आप कितना एयरपोर्ट बना दिया, कितना हॉस्पिटल बना दिए, कितने कारखाना। अभी शैलेंद्र भाई बोल रहे थे, सच बात है कि रोड बनने से यहाँ पर विकास हुआ है, ऐसे बात नहीं कि फैक्ट्री नहीं लगी है। जो सच्चाई है, मैं तो मैं तो ये बात नहीं बोल सकता नहीं वो नहीं हुआ, मैं ये बात बोल रहा हूँ जो सच्चाई है, मैं सच्चाई को मानता हूँ, सच्चाई सच बात बोलता हूँ। रोजगार हुआ, लेकिन आज के परिस्थिति में जो कोविड नाइन्टीन के बाद जो उसके पहले दो साल जो यहाँ पर जो शटडाउन रहा, उसमें रोजगार ने रोजगार किया है। आज बताए ना कितना आदमी को रोजगार किया है लॉकडाउन में, और कितने कितने आदमी को रोजगार दिया? पचास लाख, आईटी सेक्टर में पचास लाख का रोजगार किया। कहाँ पर आपका है रोजगार, है कहाँ पे? आप बोले कि नहीं, पकौड़ा बेचना क्या रोजगार है? आपने ये कहा कि क्या सरकारी नौकरी का रोजगार है? नहीं, सरकारी नौकरी का रोजगार नहीं है, रोजगार परमानेंट। आपने आप इंडस्ट्रियल एक कानून लेके आए हैं, कोई भी कंपनी इतना ये में किसी को निकाल सकता है। आप जनहित के लिए बात कहाँ पर करते हैं ये बताइए ना। आज आज परिस्थितियां इस तरह का बन गया कि मेरा मेरा घर में अभी बहुत अच्छा बात बोले उन्होंने कि जो जिसका घर में इंजीनियर होता है, जिसका घर में डॉक्टर होता है, मैंने अपने आप में एक मैंने अच्छा ये सोचते हैं कि मेरा यहाँ पर इंजीनियर है, लेकिन परिस्थिति इंजीनियर आके इंजीनियर के डिग्री लेके हाथ में बैठा हुआ है, रोजगार नहीं है। मैं एक सौ दिखा दूंगा। रहा बात इन्होंने कहा कि जनधन योजना के बारे में, आपको पता है कि जनधन योजना में अगर मिनिमम ई एम नहीं रखिएगा तो उससे पैसा कट जाता है। एक गरीब आदमी कहाँ से लेके पाँच सौ रुपया देके आपने कहा कि बहुत बड़ा काम कर दिया, पाँच सौ क्या होता है पाँच सौ रुपया में? गैस का चूल्हा का बात कर रहे हैं ना, गैस का चूल्हा चलिए मैं दिखाता हूँ, मैं जमीन में जाके काम करता हूँ। गैस का चूल्हा देखिए, जिसको मिला है वो बेच दिया पंद्रह सौ बारह सौ रुपया में, वो गैस भराने का पैसा नहीं है, कहाँ से आएगा पैसा गैस भराने का? ये परिस्थितियां बन के कितना है गैस का दाम? आप पाँच सौ रुपया देते हो, पाँच सौ रुपया का गैस भी नहीं बढ़े, पाँच सौ रुपया में गैस तक नहीं आता है। तो ये बोलने से नहीं होगा। उसके पास रोजगार कहाँ से आएगा? गरीब आदमी के पास रोजगार कहाँ से आएगा? वो आप गैस दे दिए, गैस चूल्हा चलाएगा कैसे? गैस रहेगा तब तो वो चलाएगा। वो क्या किया कि वो पंद्रह सौ सोलह सौ रुपया में दूसरे लोग को, होटल वाला लोग को, लोग को बेचने लग गया।
वो गरीब का घर में आप जितना सर्वे करके देख लीजिए, गरीब का घर में शौचालय का बात कीजिए।
चलिए, इस आरोप के तहत मैं शैलेंद्र जी से बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, RJD जो है पैंसठ सीटों पर बढ़त बढ़ाई हुई है और कांग्रेस है उन्नीस, लगातार कांग्रेस जो है घट रही है। तो मैं आपको और भी एक चीज़ बता दूं, जिस तरह से मुझे, मैं आपको बताऊं, पिछली पिछले विधानसभा 2015 की बात करूं तो 10 सीटों पर नुकसान RJD को होता दिख रहा है और कांग्रेस को करीब 19 सीटों, मतलब 20 सीटों की मैं बात करूं, 20 से 21 सीटों का नुकसान होता दिख रहा है। BJP को लगातार बढ़त मिल रही है। BJP एनडीए से अलग की बात कर रहा हूं, जिस तरह से पिछली बार BJP JDU से पीछे थी, इस बार BJP ने अपनी बढ़त बरकरार रखी है और BJP पिछले 2015 विधानसभा चुनाव से आगे निकल चुकी है। और सबसे ज्यादा नुकसान अगर होता दिख रहा है तो मैं मानूं तो JDU को होता दिख रहा है। खैर, JDU को नुकसान होना पहले से लग रहा था कि JDU को नुकसान होगा, क्योंकि JDU जिस मुद्दे पर बात कर रही थी लगभग JDU उससे पिछड़ चुकी थी। JDU का जो मुद्दा था उस मुद्दे पर JDU ने कभी बात ही नहीं किया। JDU ने सिर्फ जंगल राज, तेजस्वी सरकार, तेजस्वी जंगल के युवराज, इन पर बात की, जिसके लग, जिससे मुझे लगता है वहां की जो जनता थी शायद उन्होंने उनको लगभग नकारा, मैं कहूं इस बात को। ठीक है, हालांकि उन्होंने अपनी सीट बचाई है, लेकिन वो सीट नहीं, जिस हिसाब से JDU को आगे रख करके चुनाव लड़ा था एनडीए ने, तो मुझे लगता है नीतीश कुमार को लोगों ने इस बार थोड़ा सा मन के हिसाब से वोट नहीं दिया। और जिस तरह से छप्पन फीसदी वोटों की मैं बात करूं, पिछली बार दी गई थी, पचास फीसदी वोटों का समीकरण अभी तक दिख रहा है। तो उसी हिसाब से अगर रुझानों में अभी भी एनडीए ने अपनी बढ़त बरकरार रखी है और एनडीए फुल मेजोरिटी की गवर्नमेंट मैंने फुल बहुमत की सरकार बनाती दिख रही है। जितने आरोप लगाए हैं देबू जी ने, मैं उन आरोपों के तहत अपने BJP के नेता शैलेंद्र सिंह से पूछूंगा, आखिर कितना तक जो आरोप लगा रहे हैं उस आरोप में कितना दम है शैलेंद्र जी?
देखिए, देबू जी ने जो बातें कही ना, कांग्रेस, इस कांग्रेस की स्थापना देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ने के लिए कांग्रेस की स्थापना हुई थी, अंग्रेजों के भगाने के लिए कांग्रेस की स्थापना हुई थी। उसमें सारे, वहाँ उस समय कोई दल नहीं था, एक ही दल था कांग्रेस। परंतु कांग्रेस का जो चरित्र आज़ादी के बाद जब देश में शासन बना तो गैर कांग्रेसियों के रूप में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को उद्योग मंत्री के कुर्सी पर बैठाया गया था। परंतु उस समय एक ऐसी परिस्थिति आई जिन्होंने कहा कि तीन सौ सत्तर पैंतीस से हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बंटवारा के बाद नेहरू सरकार ने ऐसा कुकर्म किया, उस कुकर्म के चलते डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने उस मंत्रिमंडल से उद्योग मंत्री के पद से त्याग पत्र देने का काम किया और उन्नीस सौ इक्यावन में जनसंघ की स्थापना हुई। और इसलिए हुई कि कोई ना कोई एक संविधान बन चुका है, कोई ना कोई एक दल होना चाहिए जिस दल के माध्यम से संसद भवन में बैठकर गलत का हम विरोध करूंगा।
और जनसंघ की स्थापना के बाद सतहत्तर में जनता पार्टी की सरकार बनी, जिसमें विलय हुआ जनसंघ का, परंतु कुछ कारणों से बिखरा और उन्नीस सौ अस्सी में भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई। और उन्नीस सौ अस्सी में जिस दल की स्थापना होती है उस दल के पूर्ण बहुमत की सरकार के साथ देश में शासन चल रही है। तो कांग्रेस को इन्होंने यूज किया, कांग्रेस को उन्होंने अपने पार्टी बना लिया। पार्टी बनाने के बाद उन्होंने परिवारवाद की बात की कि कभी नहीं चाहा कांग्रेस ने कि दूसरे कोई नेता, इनके भी दल में एक से एक नेता थे, परंतु उनको कभी आगे बढ़ने का मौका नहीं मिला। अगर कोई बढ़ने का प्रयास किया, उसके साथ जो हश्र हुआ आपने इतिहास में रखा लिखा हुआ है। इनके भी दल में एक से एक नेता थे नहीं, परंतु वहां पर एक परिवारवाद कि गांधी परिवार का राष्ट्रीय अध्यक्ष होगा, गांधी परिवार का नेता होगा, दूसरा कोई नहीं होगा। इन्होंने जो आरोप लगाया किसानों के बारे में कि किसान का जो कृषि विधेयक बिल जो लागू हुआ ये कांग्रेस ने लाया था, परंतु कांग्रेस को मौका नहीं मिला। उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में कहा था कि मेरी सरकार बनेगी तो मैं कांग्रेस का बिल लाऊंगा, परंतु इनकी सरकार नहीं बनी, उसी बिल को मोदी जी ने लागू करने का काम किया।
लेकिन उस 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 बिल का इतना विरोध क्यों हो रहा है?
पूरे देश में और नहीं नहीं देखिए, पहले बात को समझिए, पूरे देश में कहीं विरोध नहीं है, मात्र एक विरोध कहाँ है?
चरण जी,
पंजाब में, हरियाणा में, जहां पर सबसे अधिक फसल होता है। और वहां पर कौन लोग थे, कौन लोग थे, क्यों विरोध हुआ? एक ही ट्रैक्टर को कांग्रेस के लोगों ने जालंधर में खरीदा, वहां पर जलाया, फिर ट्रक से लाद कर लाल किला चौक पर जलाने का काम किया गया। और कौन लोग थे? कोई किसान नहीं था, वो कांग्रेस के लोग थे जो दलाली के नाम पर करोड़ों करोड़ रुपया किसानों को लेते थे। उनके किसानों को बंद कर दिया मोदी जी ने। मोदी जी ने कहा कि किसान कहीं भी देश के किसी भी शहर में अपने फसल को लेकर बेच सकता है। अगर आदित्यपुर में अगर उसको दस रुपया किलो मिल रहा है, अगर सरायकेला में बीस रुपया किलो मिल रहा है, तो जाकर सरायकेला में बेच सकता है। परंतु कांग्रेस के लोगों को, जिन्हों के बरसों बरसों से वो शासन था कि नहीं आपको मंडी में लाना है और जो उनके एजेंट हैं उन्हीं के माध्यम से बेचना है, उसका कमीशन है। आप पता करेंगे तो आपको याद होगा, पता कीजिएगा तो मालूम हो जाएगा कौन ऐसे नेता थे जिनका करोड़ करोड़ महाराष्ट्र में।
जिस हिसाब से आप किसान बिल के बारे में इतना डिटेल बता रहे हैं, तो BJP इसको इतना डिटेल में क्यों नहीं बता पा रही? क्यों आपकी सरकार से अपना हाथ खींच लेती है हरसिमरत कौर, जिस तरह से वो एनडीए में थे? और आपको पता अकाली दल आज से नहीं बरसों पुराने रिलेशंस को लेकर के, उस रिलेशंस को लेकर चल रहे थे, और वो इसी बिल को लेकर के अपना विरोध किया उन्होंने और अपना हाथ खींच लेते हैं। उन्होंने सरकार से इस्तीफा दे दिया, क्यों?
मैं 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 आप मैं आपसे क्या बोलूं, मैं आप बोले ना, मैंने मैंने आपको बोल क्या बोल रहा हूं कि आप जब इसके तह में जाइएगा तो हमारे दल से क्यों हाथ खींचे वो भी आपको इतिहास मालूम हो जाएगा। कहीं ना कहीं उन, उनका भी कहीं ना कहीं उस पर कब्जा था।
किसानों को मंडी में मंडी में कमीशन का जो करोड़ों करोड़ का कमीशन, वहाँ पर महाराष्ट्र में हमारे जो नेता हैं, सारे लोगों का मिली भगत था। कहीं पूरे देश में देखिए, कहीं किसान विरोध नहीं किया है। कहाँ विरोध हुआ है? पंजाब में, हरियाणा में और महाराष्ट्र में। और कौन लोग विरोध करने वाले हैं? देवू से मैं पूछना चाहता हूँ, वो ट्रैक्टर जो एक ही ट्रैक्टर को खरीदा गया किसान से, उसको चंडीगढ़ में जलाया जाता है और फिर चंडीगढ़ के बाद दिल्ली के लाल किला चौक में जलाया जाता है, हैं? और जब जांच होती है तो पकड़ में आता है कि किसान का खरीदा हुआ ट्रक है, कोई किसान नहीं है। पूरे कांग्रेस के लोग कहीं ना कहीं एक गिरोह बनाकर देखिए मोदी जी जो काम करते हैं विरोध कीजिए कर, परंतु देखिए जब अटल जी की सरकार थी, इंदिरा जी जब जिंदा थी, तो इंदिरा जी ने विदेश भेजने का अटल जी को काम किया। और इंदिरा जी भी कहते थे, मोदी अटल जी भी कहते थे कि हमारे ये देश के छतरानी है, ये देश के हमारी, कहने का मतलब है कि अगर मोदी जी अच्छा काम कर रहे हैं तो कांग्रेस का उसका समर्थन करना चाहिए, अगर गलत कर रहे हैं तो विरोध करें, परंतु गलत का भी विरोध और अच्छे का भी विरोध। तो देश की जनता देख रही है, हर जनता एक एक चीज को नोट कर रहा है कि कांग्रेस क्या कर सकती है। आज कांग्रेस का जो स्थिति है उठा कर देखिए, जो अगले चुनाव के बाद इक्कीस पर सिमट गई बिहार में। क्यों सिमट गई? वहां के लोगों ने नकार दिया, वहां के जनता ने नकार दिया कि कांग्रेस एक ऐसा पार्टी है जो एक बार बिहार में राज करती थी, जिसका मुख्यमंत्री हुआ करता था, पूर्ण बहुमत की सरकार हुआ करती थी। आज 20 सीट 21 सीट, अरे कोई दल बनता है तो उसको बढ़ने का उपाय क्यों नहीं किया? क्यों घट रहा है? भारतीय जनता पार्टी उन्नीस सौ अस्सी में स्थापना हुआ, आज पूरे देश में शासन कर रहा है, पूर्ण बहुमत की सरकार चल रही है, कई स्टेट में सरकार चल रही है। आखिर क्यों? आजादी के बाद सत्ताईस सैंतालीस में देश आजाद हुआ, सैंतालीस से कांग्रेस है तो कांग्रेस का ये हाल हो गया कि इक्कीस पर सिमट गई बिहार में। जिस बिहार में आपके मुख्यमंत्री हुआ करते थे, जिस बिहार में आप राज करते थे, जनता ने नकार दिया कि कांग्रेस का कोई चरित्र नहीं है, कांग्रेस के नेता का कोई मोरल नहीं है। ऐसे को नकारने का काम जनता ने किया है। और आपके आज आंख के सामने दिखाई दे रहा है कि आज बिहार में सबसे अगर कोई बड़ी दल है वो भारतीय जनता पार्टी है। गठबंधन में भी हमको सबसे अधिक सीट देने का जनता ने काम किया।
क्या लगता है आने वाले समय में कांग्रेस मुक्त शासन मिलेगा?
हंड्रेड परसेंट मिलेगा। जो चरित्र है, मैं देवू से आग्रह करूंगा कि समय रहते आप चेतिए, आप लोग आप लोग जगह को खोजिए, आने वाला दिन में आप सिमट जाइएगा। राहुल जी से देश चलने वाला नहीं है। सोनिया जी जब तक है तब तक है, राहुल जी से देश नहीं चलेगा।
बिहार के बाद अब किसकी बारी? बंगाल की तरफ रुख करने का पूरा प्लान है।
बंगाल में हम लोग आने वाला दिन में, मैं आपको देवी चौधरी से कहना चाहता हूँ, बंगाल में आने वाला समय में भारतीय जनता पार्टी की पूर्व बहुमत की सरकार बनेगी। बंगाल के जनता तैयार है, केवल चुनाव का वेट कर रहा है।
बिहार के बाद अब बंगाल की जनता तैयार है, मतलब बिहार में चुनाव खत्म होते ही अब अमित शाह का अगला रुख आपको पता है, अमित शाह ने अगला रुख कर लिया है। मतलब अमित शाह बिहार से निकल करके बंगाल चले गए। वो इतने फुल कॉन्फिडेंस में थे कि उन्हें पता था जैसे बिहार में हमारी सरकार बनेगी और हम बिहार के बाद सीधा बंगाल को रुख करेंगे, और वो बंगाल रुख कर चुके हैं। उन्होंने बंगाल में गरीबों के साथ बैठ के खाना खाया, जिस तरह से मैं BJP का अपना वो प्रचार चलता है, और वो BJP के साथ वो बैठ करके वो किसी एक घर को चुन करके उस घर के अंदर में दलित के घर में बैठकर भोजन करते हैं। तो बंगाल, बिहार के बाद वो बंगाल रुख कर चुके हैं। लेकिन हम बात जिस तरह से कर रहे हैं कि बिहार के बाद BJP तो बंगाल रुख कर चुकी है, लेकिन महागठबंधन की तेज तेज रफ्तार तेजस्वी सरकार, मुझे लगता है इतना तेज थे, तेज चैनलों ने भी उनका साथ दिया, तेज चैनल ने भी उनको दिखाया, एग्जिट पोल में भी महागठबंधन में उनकी सरकार बन गई। मतलब तेज रफ्तार ने ऐसी तेज दिखाई कि हर चैनल के एग्जिट पोल में महागठबंधन की सरकार बनी। तो क्वेश्चन आखिर फिर देवूदास से मैं वही क्वेश्चन पे मैं वापस आता हूं, इतना तेज तेजस्वी के साथ और अपने साथ नुकसान क्यों? अब तो रुझान क्लियर हो रहा है धीरे धीरे।
देखिए, सबसे जब से जब से सबसे पहले ये बात कहूँगा कि शैलेंद्र जी जो वाला बात बोले उसका खंडन पहले पहले तो उस विषय पर बात हो जाना चाहिए।
जरूर जरूर जरूर।
रहा बात अभी किसान वाला जो बात कर रहे थे कि वो ट्रैक्टर लेके आके जलाए क्या, कुछ मीडिया कुछ मीडिया जो गोदी मीडिया है वो ला के दिखाते थे। कितने चैनल में दिखाया भैया, कितने चैनल में दिखाया? कोई कोई चैनल में नहीं दिखा उसको लेके। भैया अगर इस तरह का बात होता है ना तो BJP एक पोस्टर पार्टी है, वो इतना होर्डिंग लगा देते ना पूरे देश में, पता चल जाता कि देश को। तो ये सब बेकार वाला बात है। दूसरा बात क्या है कि उन्होंने जो मैंने पहले से कहा कि भारतीय जनता पार्टी जुमलेबाज, पहले वो जुमलेबाज सबसे बड़का झूठा पार्टी है, वो झूठ छोड़ के सच नहीं बोलते। रहा बात बंगाल का, बंगाल का भौगोलिक का राजनीतिक दृष्टिकोण बहुत अलग है भैया। वहां पर लोग इतना इतना समझ है कि बंगाल में, मैं तो आज भी बताता हूं, बंगाल में BJP कभी सत्ता पर नहीं आ सकता। रहा बात कांग्रेस का, देखिए एक बात बताते हैं कि कांग्रेस में ये लोग इतना दिन से, ये बिहार में सरकार था तो ये था वो था, सब जगह में सरकार था, कांग्रेस का ही सरकार था सभी जगह पे। कहीं ना कहीं कमियां हम लोग, हम लोग जब कमी हम लोग से होता है तो हम लोग मानते हैं उसको, लेकिन इनका कमी ये नहीं मानेंगे। भाजपा कहाँ पर, मैं तो बताता हूँ जितने वादे वो किए बिहार ये में उन्नीस हजार, उन्नीस हजार लोग, उन्नीस लाख लोग को रोजगार देने की बात है ना। मैं तो बताता हूँ ये तो आने दीजिए रिजल्ट। अगर इंडिया का सरकार बनता तो यही उन्नीस लाख रो, रोजगार, ये पांच साल में बात पूछिएगा, दो करोड़ रोजगार देने का देश में, दो करोड़ रोजगार देने के बाद नाम पे आपने जितना बरगलाने का बरगलाया, अब उन्नीस उन्नीस वो जो अब अब नहीं है, जब RJD बोल दिए कि नहीं दस लाख नौकरी देंगे, उसका काउंटर करने के लिए उन्नीस लाख नौकरी देंगे। कोविड वाला बात देख लीजिए, बिहार के लोग को कोविड हुआ है, बाद बाकी पूरा देश में किसको कोविड हुआ ही नहीं है। तो इस तरह का परिस्थिति लोग को, वहां पे लोग क्या सुनना चाहते हैं, उसको लोग को किस तरह का बरगलाना है, ये इनका ट्रेनिंग ट्रेनिंग स्कूल चलता है। वो ट्रेनिंग स्कूल में जो बोला जाता है ट्रेनिंग स्कूल में ही करता है। अब देखिए ना फेसबुक व्हाट्सएप में जिस तरह का बात, जिस तरह का भाषा, जिस तरह का बात यह करता है, तो लगता है कि हम लोग उतना नीचे स्तर तक नहीं गिर सकते।
रहा बात कांग्रेस पार्टी में, कांग्रेस पार्टी में जो लोग, ऐसा नहीं है कि एक जमीनी कार्यकर्ता को लेके क्या एक विधानसभा में क्या गरीब आदमी को नहीं दिया? अभी अभी आप बता रहे थे कि वहां पर बंगाल के में जाके किसी दलित के घर में सिलेक्टेड होता है, वहां जाते हैं, वहां जानते हैं कि किसका घर में जाके बैठना है, उसी का घर में खाना खाना है। क्यों नहीं JHARKHAND में आके बड़े बड़े नेता दिल्ली से आके मंत्री आके क्यों नहीं वहां पर फाइव स्टार होटल में रुकते, कोई गरीब घर में रुकते? मैं पंचायत में जाके रुकता हूँ, हम लोग का नेता आता है पंचायत में उस जगह जाके उस, उस ये में जाके वहां पर रुकता है। क्यों नहीं आते फाइव स्टार होटल में जाके रुकते? कौन गरीब का घर में क्यों नहीं रुकते? आज, आज बिहार, बिहार में जब चुनाव में गए कहाँ कहाँ रुके थे? आज तो मैं बताता हूँ कांग्रेस के, देखिए कांग्रेस के स्टैंड ये है, सुरजेवाला जी ने अपने परिस्थिति वहां पर अपना प्रेजेंटेशन रखा, सोनिया गांधी जी ने उनको भेजा। जो चुनाव में जिस तरह का ये करना था, जिस तरह का लड़ाई लड़ना था, जिस तरह का समीकरण बनाना था, हमने पूरा प्रयास किया। जनादेश जिस तरह का आएगा उसका सम्मान होगा, उसका सम्मान करेंगे। हमारा बार रूम में डॉक्टर अजय कुमार गए, हमारे यहाँ से मंत्री बन्ना गुप्ता जी गए, सभी लोग अपने अपने क्षेत्र में जाके अपने अपने क्षेत्र में काम करने का काम किया, सभी लोग से जनसभा किया, जन, जनता से मिले, हमने अपना बात बताया। वहां के लोग रोजगार की बात ये कर रहे थे, रोजगार की बात बताए, किसान की बात बताए, जो प्रैक्टिकल जो चीज था, जो आदमी को मूलभूत सुविधा को देना था। हमारे सरकार बनेगा, मैं आपको इतना गारंटी के साथ बताता हूं कि महागठबंधन की सरकार बनेगा तो हमारा मैनिफेस्टो में हमारा हमने जो वादा किया निश्चित रूप से एक सौ प्रतिशत नहीं एक हजार प्रतिशत मैं काम करूंगा। लेकिन अब तो बात है कि इंडिया के अगर सरकार बनता है तो उन्नीस लाख नौकरी कहां से देगा? जो दस लाख नौकरी के बारे में क्वेश्चन पूछ रहे थे, उन्नीस लाख नौकरी वो कहां से देगा वो आपने बता।
नहीं नहीं, एनडीए तो आपसे क्वेश्चन पूछ रही थी कि 10 लाख नौकरी आखिर एनडीए कहां से देगी। जिस तरह से एनडीए ने क्वेश्चन पूछा कि आप 10 लाख रोजगार देंगे, बिहार आज बेरोजगारी की तरफ बढ़ रहा है, बिहार पलायन की तरफ बढ़ रहा है, बिहार में जो प्रवासी मजदूर आए थे वो आज फिर से बेकार हो गए, उनके लिए क्या सोचा जाएगा? तो आपने अपने मैनिफेस्टो में डाला कि हम ऐसे 10 लाख रोजगार देंगे। उन्होंने साफ शब्दों में कहा था कि हम 10 लाख, उन्होंने अपना जो मैनिफेस्टो डाला उस मैनिफेस्टो का जो नाम दिया था हमारा संकल्प हमारा प्रण, उनका नाम था। मैं, जिस तरह से पूरा महागठबंधन की जो उन्होंने बनाया था, तो उन्होंने उस मैनिफेस्टो को डाला था 10 लाख रोजगार हमारा प्रण के तहत में। प्रण जो था इनका कि हम 10 लाख रोजगार गरीबों तक पहुंचाएंगे, जो प्रवासी मजदूर बेरोजगार हो गए उन तक हम पहुंचेंगे, उनको भी रोजगार देंगे, जितने भी सीटें खाली पड़ी हैं हम उनको पहले भरेंगे। तो हम यही चीज पूछना चाहते हैं, जिस आंकड़े के तहत आपने कहा कि हम 10 लाख रोजगार देंगे, BJP ने कहा हम 19 लाख रोजगार देंगे, आखिर इन आंकड़ों पे चाहे वो BJP हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे महागठबंधन हो, चाहे एनडीए हो, क्यों नहीं पूरा होती है बात? मैं जानना चाहता हूं कि शासन सबको मिलता है, चाहे 5 साल आप राज करें, 5 साल वो राज करें, 15 साल आप, जिस तरह से 10 साल पहले आपकी ही राज थी वहां पर कांग्रेस, जिस तरह से उन्होंने कहा कि कांग्रेस का मुख्यमंत्री होता था, कांग्रेस के शासन में बहुत सारे, हर बार बिहार सरकार में आपने देखा होगा कहीं ना कहीं किसी रूप में, कभी लालू, लालू ने पंद्रह साल शासन किया तो कभी कांग्रेस ने शासन किया, आज दस साल से एनडीए वहां पर है। तो एनडीए जिस तरह से अगर रोजगार की बात कर रही है और आपने कहा कि उन्होंने रोजगार, तो ये रोजगार आप लोग कैसे देंगे, इसका क्या आप लोग डेटा आप लोग निकालते हैं?
देखिए, तेजस्वी जी ने दस लाख नौकरी का जो ये था उसका उसका एजेंडा बता दिया कि कहाँ से हम नौकरी देंगे। रहा बात दस साल से लोग ये, ये, ये JDU एनडीए सरकार में है, दस साल में रोजगार कहाँ गया? अभी यही तो बात नहीं बताया कि दस साल और हमको पांच साल दो हम रोजगार फिर देंगे। तो दस साल पंद्रह साल में आपने क्या रोजगार दिया? आपने पंद्रह साल में रोजगार नहीं दिखा था, आप पांच साल में आप चुनाव आ गया तो पांच साल में रोजगार दिखने लगा। आप पांच साल आ गया तो पलायन जो हुआ उसका उसका उसी का मनरेगा में कितना आदमी को नौकरी दिया, कितना आदमी से काम कराया। आज JHARKHAND में हमारा सरकार बना, JHARKHAND में सरकार बनने के बाद हम लोगों ने जितना ये वो जितने लोग आए थे, प्रवासी मजदूर जितने आए थे, उन लोगों का हम लोग मनरेगा से जोड़ने का काम किया। हमारे दस महीना का सरकार में हमने काम किया, हमारे मुख्यमंत्री जी हेमंत सोरेन जी ने काम किया, हमारे मंत्री जो भी मंत्री, हमारे गठबंधन के लोग जो भी है वो काम किया। इसमें भी उनको दस साल दस महीना में काम नहीं दिख रहा भैया। इसीलिए अहंकार बहुत खराब चीज होता है। रघुवर दास जी का अहंकार था, अब रघुवर दास जी बाहर चले गए। अब उसके बाद देखिए कहीं ना कहीं इस चीज को समझना होगा। जो आज राजनीति अगर कोई लोग कर रहे हैं, आज सरकार बना रहे तो जनता के लिए आपको करना होगा। आज नहीं तो चलो काट का हांडी एक ही बार बैठता भैया, उसके बाद दोबारा नहीं बैठेगा। आज लोग समझ जाएंगे तो लोग धीरे धीरे ये करेंगे। रहा बात बंगाल का जो बात कर रहे हैं तो बंगाल में देख लीजिएगा परिस्थिति क्या आएगा। शैलेंद्र शैलेंद्र भाई राजनीतिक ये जानकार हैं ही, और उनके बाद हम बताते हैं कि बंगाल का परिस्थिति, भौगोलिक स्थिति और राजनीतिक परिस्थितियां बहुत दूसरा है। वहां पर अगर इस तरह का बात वहां पर लोग समझ गए, नोटबंदी से, किसान से, बेरोजगारी से लोग त्रस्त है। लोग वहाँ बंगाल के लोग समझते हैं। बंगाल में उनका सरकार अगर बन रहा है, लोग अगर मुंगेरी लाल का हसीन सपने देख रहे हैं, देखना चाहिए। सपना तो देखना, सपना दिखा दिखाने वाला पार्टी तो सपना देख ही सकते हैं। तो आज तक सपना BJP ने लोगों को सपना दिखाया, रोजगार का नाम से कुछ नहीं, किसान का नाम से कुछ नहीं, बेरोजगार किया। जो शिक्षित लोग हैं आज उसको भी रोजगार नहीं मिल रहा। तो सबको देखने को
चलिए आपसे आखिरी क्वेश्चन करना चाहूँगा। जिस, जिस तरह से महागठबंधन सरकार से जिस रुझानों में अभी जो दिख रहा है, रुझानों में <coughs> खिसकती हुई नजर आ रही है, अगर आप सरकार नहीं बना पाते हैं, ठीक है, हमने तो भाई आपके महागठबंधन के RJD को भी बुलाया था, महागठबंधन से हमने जेएमएम को भी बुलाया था, लेकिन शायद वो नहीं आ पाए और वो किसी कारण हो सकता है पार्टी के खिसकती हुई सीटों से शायद वो अपना चेहरा उदास हो गए होंगे, चाहे किसी कारण से नहीं पहुंच सके। लेकिन महागठबंधन अगर सरकार नहीं बना पाती है, विपक्ष में बैठती है, तो आपका रोल क्या वो 19 लाख रोजगार के लिए लड़ाई होगी?
निश्चित रूप से मैं कांग्रेस के सिपाही हूँ, भागने वाला में से नहीं हूँ, मैं लड़ने वाला में से हूँ। मैं लड़ाई से ही, आंदोलन से ही मैंने यहाँ तक आया। तो निश्चित रूप से जो रोजगार अगर सरकार हमारा बनती है तो निश्चित रूप से मैंने जो वादा किया उसको पूरा करूंगा। अगर सरकार में जनता का जनादेश का सम्मान कर सरकार में हम नहीं आते तो निश्चित रूप से उनका मैनिफेस्टो जो रखा हुआ है, उनका जो BJP का पहले वाला भी मैंने रखा हुआ है, केंद्र में भी जो मैनिफेस्टो था वो भी है, आज तक उसका पूरा नहीं हुआ। निश्चित रूप से उसका लड़ाई फिर उसका लेके जोरदार आंदोलन हम लोग करेंगे, बिहार नहीं पूरे देश में करेंगे कि इन्होंने जो चीज़ को उसको हम लोग पर्दाफाश करने का करेंगे कि इन्होंने जो वादा करते हैं वो वादा को पूरा नहीं करते हैं, इस लड़ाई का हम लोग लड़ेंगे। लेकिन मैं फिर भी एक बात बताता हूँ, तीस पैंतीस सीट का आगे पीछे है, शाम तक उसका ये हो जाएगा। लेकिन अभी भी मैं आपको बताता हूँ, तो जनादेश का सम्मान करते हुए जनादेश जो भी जनादेश देंगे उनके लिए हम उसका, उनका जो हमारा जो वादा है हम उस काम में रहेंगे। सरकार में रहे तो सरकार में रह के काम करेंगे, नहीं रहे तो जो, जो काम BJP ने और JDU ने, एनडीए ने जो ये किया उस पर अगर वो नहीं करते हैं तो उनका विरोध में हम लड़ाई लड़ेंगे।
जिस तरह से हमारे प्रोग्राम का नाम भी किसका जनादेश होगा, तो इसी तरह से देबूदा ने भी अपने प्रोग्राम का साफ शब्दों में कहा कि जो भी हमें जनादेश मिलेगा हम उसका सम्मान करेंगे। तो मैं अब आखिरी क्वेश्चन, जिस तरह से रुझानों में BJP को बढ़त दिख रही है, BJP सरकार बना रही है, रुझानों के तहत में BJP ने माने एनडीए जो है अपने सरकार के तहत में चल चुकी है, निकल चुकी है। अब तो हर चैनल नीतीश कुमार के लिए अपने जो भी उनके पुराने पैकेजेस थे, जो भी उनके जो सम्मान के तहत में जो 10 साल काम किया, अब वो दिखाने लगे हैं। जो नीतीश कुमार पहले चुनाव हार चुके थे एग्जिट पोल में, अब वो नीतीश कुमार रुझानों के तहत जीत चुके हैं। मतलब नीतीश कुमार इसलिए कह रहा हूं क्योंकि एनडीए के चेहरा है, एनडीए से BJP ने उनको अपना एक चेहरा बनाया है। हालांकि अब ये तो जैसे ही BJP की सीट आती है, BJP जिस तरह से 70 सीटों पे आगे चल रही है, वही नुकसान जिस तरह से जदयू को हो रहा है, 40, 45, 55 के बीच में चल रही है। तो अगर जदयू को नुकसान होता और BJP अपने वादे पे कितना कायम रहती है, ये क्वेश्चन फिर मैं पूछूंगा शैलेंद्र जी से। उसके बाद अगर सरकार उनकी बनती है तो क्या वो 10 लाख रोजगार, 2 करोड़ के वादे को तो लोग भूल चुके हैं, यहां 19 लाख का रोजगार की बात किया इन्होंने, तो क्या वो रोजगार देंगे? जिस तरह से बिहार प्रदेश में खल्ला हुआ मैनिफेस्टो में जहां लिखा गया कि कोरोना की वैक्सीन बिहार में सबको मुफ्त मिलेगा, तो क्या बिहार में ही मुफ्त मिलेगा या बिहार जीतने के बाद वो पूरे हिंदुस्तान के बारे में बोलेंगे? शैलेंद्र जी, ये आखिरी क्वेश्चन है क्योंकि आप रुझानों में जीत चुके हैं और रुझानों के तहत आपकी सरकार बनती दिख रही है, तो जो वादे आपने मैनिफेस्टो में किए हैं उन वादों में पहला जो सबसे पहला जो था मैनिफेस्टो में कोरोना की दवाई वैक्सीन, मैंने आपसे पूछा था, आपने कहा कि वो जो मोदी जी ने कहा उसको गलत फैलाया गया, तो मैं उन वादों के तहत आपसे इसी क्वेश्चन को पूछ रहा हूं। पहला, वो सिर्फ बिहार में मिलेगा या पूरे हिंदुस्तान में मिलेगा? दूसरा, 2 करोड़ रोजगार को शायद लोग अब भूलना चाहेंगे, जैसे जैसे सरकार का समय बीतता है लोग भूलते जाते हैं, नए नए वादे आते जाते हैं। क्योंकि अब 19 लाख रोजगार आपको बिहार में देना है, क्योंकि अब जैसे भी आप 2024 में चुनाव आएंगे तो राम मंदिर बन चुका होगा, फिर राम मंदिर के मुद्दे पे चुनाव लड़ी जाएगी। चुनाव में लोग जैसे रोजगार की बात आती है, कुछ ना कुछ मुद्दा BJP के पास होता है, तो उस मुद्दे पर BJP शायद लोगों को दिग्भ्रमित करती है। लेकिन मैं आज यहाँ फिर पूछूंगा, 19 लाख रोजगार, कोरोना वैक्सीन पूरे हिंदुस्तान को या सिर्फ बिहार को? शैलेंद्र जी।
देखिए, आपको मैं ये बताना चाहता हूं कि जब पहली बार नीतीश कुमार जी बिहार के मुख्यमंत्री बने थे भारतीय जनता पार्टी गठबंधन की सरकार से, और उन्होंने वादा किया था भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार मिलकर कि जो बिहार में जंगल राज है उस जंगल राज को खत्म करूंगा। आपको ये पता होना चाहिए कि बिहार में सुबह छः बजे, शाम को छः बजते बजते सभी लोग अपने घर में चले जाते थे, परंतु आज वही बिहार है कि पूरे रात गाड़ियां चलती है, पूरे रात महिलाएं गहना पहनकर और मार्केट में घूमती है। वही बिहार है। उन्होंने कहा था कि रोड, कोई बिहार का रोड ऐसा नहीं है जिसको मैं पिच नहीं कराऊंगा, मैं रोड बनवा कर दिखाऊंगा। जिस बिहार में भैंस भी नहीं चल सकती थी, वैसे रोडों को बनाने का काम नीतीश कुमार ने किया। तो दो काम जो उसमें तय हुआ था कि एक विकास और एक माफियागिरी पर कंट्रोल और राम राज्य, उस राम राज देने का काम एनडीए गठबंधन ने किया था। और आज देखिए वही देन है, आज वही देन है कि आज बिहार का जनता ने उस दिन को याद करके वोटिंग किया है कि अगर उस दिन को हम याद नहीं करेंगे तो फिर वही बिहार होगा कि छह बजे के बाद हम सुरक्षित नहीं रहेंगे। कहीं ना कहीं वो जनता देख रही थी, वहां के वोटर देख रहे थे, उस दिन को याद करो और वोटिंग करो। और जो हर चैनल के लोगों ने जो देखा था, कुछ लोगों को भीड़ की भीड़ को देखकर उन्होंने कल्पना कर लिया कि नहीं, ये लग रहा है कि महागठबंधन का वोट जा रहा है, परंतु उस दिन को जो याद किए थे, जो साइलेंट वोटर थे, उन्होंने आंख मूंद कर जाकर भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को वोट देने का काम किया। और उसी का नतीजा आप दिखाई दे रहा है कि एनडीए पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने जा रही है। तो वैक्सीन की जहां तक बात है, वैक्सीन पूरे देश में नरेंद्र मोदी जी का केवल केवल एक स्टेट के बारे में नहीं सोचते हैं, पूरे देश के बारे में सोचते हैं, देश के गरीबों के बारे में सोचते हैं, केवल जात और धर्म के बारे में नहीं सोचते हैं, हर जाति के। मैं देबू से पूछना चाहता हूं कि लोग कहते हैं कि मुसलमानों को आज जो <coughs> कोरोना महामारी में जो अनाज उन्होंने फ्री देने का काम किया, क्या आदिवासी, गैर आदिवासी, अगड़ा पिछड़ा या मुसलमान देखने का काम किया? सभी को मिला। और सभी लोगों ने इस बात को एहसास किया। हम बिहार के दौरा में थे, जहानाबाद में एक हरिजन परिवार में गए थे, वहां के हरिजनों ने कहा कि मोदी जी ने इस लॉकडाउन में हम लोग को फ्री अनाज देने का काम किया। हमारे अकाउंट में एक महिला बोली कि हमारे अकाउंट में पैसा आया।
मोदी जी हमारे भाई साहब बोल रहे हैं कि पाँच सौ रुपया समय पर पाँच पैसा कम होता है तो स्टेशन पर टिकट नहीं मिलता है। पाँच सौ रुपया बहुत हुआ, उस गरीब को पाँच सौ रुपया बहुत हुआ। उन्होंने देखा कोई ना कोई इस बारे में हमारे चिंता किया, इस गरीब को चिंता किया कि हमारे अकाउंट पर डायरेक्ट पैसा भेजने का काम किया। आज उसी का देन है कि वहां के जनता ने पूर्ण बहुमत की सरकार एनडीए को बनाने जा रही है। छोटा छोटा विषय है, गांव के जनता को क्या चाहिए? जहां तक नौकरी, उन्नीस लाख नौकरी आपने देखा होगा मैनिफेस्टो में कि किस विभाग को कितना कितना कैसे कैसे मैं नौकरी दूंगा उन्नीस लाख, हर उस विभाग के सिस्टम को बनाकर उन्होंने उन्नीस लाख दिखाया है। और मुझे विश्वास है कि एनडीए गठबंधन की सरकार उन्नीस लाख नौकरी देने का काम करेगी। और आप देखिएगा जिस प्रकार से उन्होंने शासन और जिस प्रकार से बिहार को जंगल राज से मुक्त करने का काम किया, उसी प्रकार से ये उन्नीस लाख लोगों को जन वहाँ के नौजवानों को नौकरी देने का काम भी एनडीए सरकार करेगी। और इसी के चलते आज विश्वास, उस विश्वास पर जनता ने वोटिंग किया है कि भारतीय जनता पार्टी एनडीए जो कहती है वो करती है। और देबू जी ने कहा, बार बार कह रहा है कि जुमले की आप देख लीजिए, जनता समझ गई है कि कांग्रेस वो कांग्रेस नहीं है जिसने देश का जाई आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी थी, वो कांग्रेस खत्म हो चुकी है। नतीजा क्या हुआ कि आज इक्कीस में सिमट गए और आने वाला समय में कांग्रेस का नाम लेने वाला भी कोई नहीं रहेगा। एक समय आएगा, वही एक समय आएगा। <coughs> इसलिए मैं बिहार की जनता को बधाई देना चाहता हूं, धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने एनडीए के काम को देखकर, उनको नेताओं को बातों पर विश्वास कर कर अब वोटिंग करने का काम किया। आज सरकार पूर्ण बहुमत की सरकार बन रही है, उसमें कोई लेकिन परंतु नहीं है। <coughs> दस जो अन्य है वो भी अन्य भारतीय जनता पार्टी एनडीए को समर्थन करेगी और पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी।
रुझानों के तहत जिस तरह से पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी, हमारे साथ दो गेस्ट जुड़े थे, देबू चटर्जी कांग्रेस से और हमारे साथ शैलेंद्र सिंह जी BJP से जुड़े थे। मैं इनका तहे दिल से धन्यवाद करता हूं अपना कीमती समय देने के लिए INDIA NEWS VIRAL को। लेकिन मैं जाते जाते आपको एक बार जरूर बताऊंगा, भारत में कितने हैं बेरोजगार, बिहार में फिर भी 19 लाख को रोजगार मिलेगा। यह बहुत खुशी की बात होगी अगर रोजगार मिलता है तो। भारत में कितने बेरोजगार हैं ये आपको भी पता है, उसी के तहत अगर 19 लाख रोजगार मिल रहा है अगर बिहार में, तो ये खुशी की बात होगी, तो समय बताएगा। रुझानों में एनडीए की सरकार, जिस तरह से एनडीए अभी तक अपनी बढ़त बनाए बरकरार रखे हुए है, एक सीटों पर एनडीए है। वहीं RJD की अगर मैं बात करूं या महागठबंधन की बात करूं तो 106, 108 के ऊपर में वो चल रहे हैं और कांग्रेस की शक्ति हुई 18 पर आ चुकी है और अन्य का फैसला करीब 9 या 10 के बीच में चल रहा है। और कांटों की टक्कर में बात करूं तो वो भी घट करके करीब 25 ऐसे सीट पर आ चुकी है। तो ऐसे समय में हम आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए INDIA NEWS VIRAL। नमस्कार, मैं हूं मनमोहन सिंह राजपूत आपका। कल फिर इसी समय इसी विश्वास पर आपके साथ आपका मनमोहन हाजिर होगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
हो गई
चाय।
चाय की व्यवस्था यहाँ पर है। अरे चाय पिलाओ भाई, कुछ काम किया जाए।
यार क्या काम कीजिएगा, घर से पैसा तो बंटवा दे।
अरे भाई जाएंगे, हमको, हमको शुभ कहे थी, ये हमारा सोवेनियर बनता है पूजा कमेटी वाला ना।
बेटी, बेटी को दे दी, दुर्गापुर लॉ कॉलेज में एडमिशन करवा दिया।
अच्छा,
वो बोल रही थी लॉ करेंगे, हम बोले लॉ करेंगे तो कहाँ कराए, उड़ीसा में साला हुआ नहीं, कोऑपरेटिव कॉलेज बंद हो गया। JHARKHAND में एजुकेशन ना भैया नहीं होने वाला, एजुकेशन JHARKHAND में कभी ठीक नहीं होना।
हम्म? कैसे बनेगा?
लॉ कॉलेज नहीं है, सब
आप, आप, आपको मैं बता रहा हूँ छोटा उदाहरण कि JHARKHAND में आज, आज, आज मतलब अलग राज्य हुए बीस वर्ष हो गया ना।
बीस वर्ष हो गया।